अक्ट्रस आल्या भट और अन्बीर कपूर की जोडी बॉलिवुट की टॉक जोडियों में से एक है। और सोशल मीडिया पर फैंस इस बंगले को देख कर अलग-अलग बाते भी कर रहे हैं। सोशल मीडिया पर अल्या भट और अन्बीर कपूर के नए लावश हाउस की जलक सामने आ चुकी है। इस बंगले की इमारत अंबानी हाउस एंटीलिया की तरह उची है। हलाकि आल्या और रंबीर के इस घर को एंटीलिया से कंपेर करना गलत होगा। ऑनलाइन सामने आये विडियो में इस बंगले में 6 मंजिले देखी जा सकती हैं। जस पर ग्लास मिरर विंडो और वाइट रेलिंग देखी जा सकती है। दिवारों पर ग्रे और सफेद रंग का पेंट किया गया है। रिपोर्ट के मताबक इस घर का नाम रंबीर कपूर की दादी कृष्णराज कपूर के नाम पर रखा गया है। वहीं कई मीडिया डिपोर्ट के अनुसार इस बंगले को बनाने में करीब 250 करोड की लागत लगी है। खबरे हैं कि रंबीर आल्या ने इसे अपनी बेटी राहा के नाम पर रजिस्टर कराया है। हाला कि इस बात पर अभी तक कोई ओफिशिल मोहर नहीं लगी है। चैमन्जलर इस बिल्डिंग की डीडियल की बात करें तो इसमें एक फ्लोर नीटु कपूर का होगा जिसमें वो अकेले रहेंगी। दूसरा फ्लोर रंबीर और आल्या के साथ उनकी लिटल प्रिंसिस राहा का होगा। इसके अलावा तीसरा फ्लोर राहा के लिए ही होगा जब वो बड़ी हो जाएंगी और उन्हें अपना खुद का एक अलग स्पेस चाहिए होगा तो उसमें वो अकेले शिफ्ट करेंगी। इसे लेकर उनकी बुक शेल्फ तक को इस कमरे में रखा जाएगा अलर अन्बीर के आश्याने में स्विंग पूल, जेम, गार्डन समेथ कई लक्शुरी सुवधाएं मौजूद हैं। जहां कुछ लोग इस घर को देखकर हिरान हैं और इसे बिलकुल लाविश मान रहे हैं तो वहीं कुछ सोशल मीडिया यूजर्स इसे लेकर अपनी राय दे रहे हैं। यूजर्स ने लिखा क्या बकवास हैं। कि आल्या और अन्बीर अपनी बेटी के साथ इस घर में जल्द शिफ्ट हो सकते हैं। खबरे हैं कि वे इस साल दिवाली यां क्रिस्मस के मौके पर अपने नए बंगले में शिफ्ट हो सकते हैं। Bureau Report E24